जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में bihar police constable एग्जाम के लिए लूसेंट बुक से प्रैक्टिस सेट तेरह को कवर करेंगे। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आपका बिल्कुल भी टाइम बर्बाद ना करते हुए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप लोग करंट अफेयर्स की क्लास को करना चाहते हैं तो डेली सुबह छः बजे करंट अफेयर्स की क्लास होती है, आप लोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, सागरमाथा निम्नलिखित में से किस पर्वत को कहा जाता है? कैलाश पर्वत, माउंट एवरेस्ट, के टू या कंचनजंगा को। आप लोगों को आंसर करने के लिए लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है। अगर किसी भी प्रश्न का आंसर पता है तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, सागरमाथा जो है ये नेपाल में माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है, यानी कि माउंट एवरेस्ट का ही नाम है सागरमाथा। ये कहाँ पर बोला जाता है, देश भी पूछ सकता है, तो नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागरमाथा कहा जाता है। और बात करें माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई की, तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर है, यानी कह सकते हैं आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर इसकी कुल ऊंचाई है। और कंचनजंगा कहाँ है, तो ये सिक्किम में है। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में पंचायती राज्य का शुभारंभ सबसे पहले हुआ था? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए, ये प्रश्न काफ़ी सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं। पंचायती राज्य का शुभारंभ सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिला से हुआ था। और जिस समय शुभारंभ हुआ था उस समय प्रधानमंत्री कौन थे, तो जवाहरलाल नेहरू थे, ध्यान रखना है। और ये भी पूछा जाता है कि पंचायती राज्य को लागू करने वाला दूसरा राज्य कौन बना था, तो आंध्र प्रदेश बना था। पंचायती राज कब से लागू हुआ, तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से लागू हुआ, ध्यान रखना है। आप लोग यहाँ इमेज में देख सकते हैं, राजस्थान का पार्ट ये रहा। चलिए आगे देखते हैं तीसरे प्रश्न को, पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? चलिए, तना, फल, जड़ या कोई नहीं। और यह प्रश्न आपके बिहार पुलिस के एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है। तो देखिए, जो भी बच्चे जड़ को दिए हैं बिल्कुल गलत जवाब है। पौधे के जड़ से हल्दी प्राप्त नहीं होती है, तना से प्राप्त किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब है। और ज़्यादा डीप में भी पूछा जाता है कि तना के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, तो प्रकंद भाग से, यहाँ पे लिख देते हैं तना के प्रकंद भाग से प्राप्त किया जाता है। और हल्दी का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो यहाँ पे नोट कर देते हैं, लिख लीजिएगा कुरकुमा, ठीक है, कुरकुमा डोमेस्टिका।
कुरकुमा डोमेस्टिका ये हल्दी का वैज्ञानिक नाम है। चौथा प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा कार्बन उत्सर्जन देश कौन सा है? यहाँ से आपके दो प्रश्न बनेंगे। सबसे पहला तो विश्व का सबसे बड़ा कार्बन उत्सर्जन देश जो है ये चाइना है। लेकिन अगर आपसे पूछे कि विश्व का सबसे बड़ा कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन करने वाला देश, तो आपको अमेरिका को करना है। दोनों प्रश्नों को ध्यान रखिएगा। भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए आप लोग यहाँ इमेज में देख सकते हैं, ये आपका अर्थ हो गया और बीच वाला जो ये रेखा है इसी को जीरो डिग्री इक्वेटर या भूमध्य रेखा कहा जाता है। तो इसके इर्द गिर्द जो वन पाए जाते हैं उसको क्या बोला जाता है? तो इसको प्रैक्टिस सेट में हमने बहुत बार बताया है कि भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं, तो उष्णकटिबंधीय वन पाए जाते हैं, ध्यान रखना है। कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? चलिए आंसर बताएंगे। और देखिए अगर आप लोगों को किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई मिलेगा। तो कुतुब मीनार के पास जो स्थित लौह स्तंभ है उसे किस राजा ने बनवाया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। चंद्रगुप्त द्वितीय का अन्य नाम क्या है? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य है। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आता है तो सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे और सेशन को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए ताजमहल की डिजाइन करने वाला वास्तुकार जो था, नाम लिख देते हैं, पूरा नाम है उस्ताद अहमद लाहौरी। उस्ताद अहमद लाहौरी, लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया गया है। तो देखिए अगर ऑप्शन में उस्ताद अहमद लाहौरी को नहीं दिया है तो आप लोग उस्ताद ईसा को दे सकते हैं, लेकिन अगर उस्ताद अहमद लाहौरी को दिया है तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, उस्ताद ईसा नहीं होगा, तो आपको ये वाला करना है, लेकिन ऑप्शन में नहीं है, उस्ताद ईसा सही जवाब है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? चलिए कौन सा आर्टिकल है? तो ये आर्टिकल है छत्तीस से इक्यावन तक में इसका उल्लेख किया गया है। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है ये आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावा मिट्टी पाई जाती है। ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए आंसर करेंगे, लावा मिट्टी पाई जाती है।
तो देखिए लावा मिट्टी जो है ये मालवा पठार में पाई जाती है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। और लावा मिट्टी का ही नाम है काली मिट्टी, ध्यान रखना है। और काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है? रेगुर मृदा है। और इस मिट्टी में सबसे अधिक कपास की खेती की जाती है। जब भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद खाली हो तो उनका काम कौन करेगा? तो देखिए जब भारत के राष्ट्रपति अनुपस्थित हो तो उनका काम उपराष्ट्रपति करते हैं, लेकिन दोनों अनुपस्थित हो तो उसके जगह पर कौन आते हैं? भारत के मुख्य न्यायाधीश। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। और वर्तमान में अभी हाल ही में पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? आप लोग कमेंट करके बताएंगे। उनचासवें कौन थे? तो यू यू ललित जी थे, लेकिन पचासवें कौन बने हैं इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। मैंने करंट अफेयर्स के क्वेश्चन में इस प्रश्न को कराया है। कार्बन टेट्राक्लोराइड के उद्भासन से मनुष्य को क्या हो जाता है? चलिए तो देखिए कार्बन टेट्राक्लोराइड के उद्भासन से मनुष्य को क्या होता है? तो यकृत का कैंसर होता है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। Carbon tetrachloride C C L four इसका सूत्र होता है। और एक पूछा जाता है कि पीलिया रोग से मनुष्य का कौन सा अंग डैमेज होता है? तो यकृत डैमेज होता है, ध्यान रखना है। किस अधिनियम को ब्लैक बिल के नाम से जाना जाता है? तो देखिए किस अधिनियम को ब्लैक बिल के नाम से जाना जाता है? रॉलेट एक्ट को जाना जाता है। ये कब लागू हुआ था? तो रॉलेट एक्ट 8 मार्च 1919 से लागू हुआ था, ध्यान रखना है। किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? सोच समझकर आंसर करना है। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग सेशन को लाइक करें, सेशन को शेयर करें। तो किसके काल को मुगल चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो जहांगीर, बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। अकबर का मकबरा पूछा जाता है कहाँ है? तो सिकंदरा में है, यहाँ पे लिख देते हैं अकबर का मकबरा सिकंदरा में है। बाबर का मकबरा पूछा जाता है ये काबुल में है। हुमायूं का मकबरा पूछा जाता है दिल्ली में है, सभी को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? चलिए देखिए इसके साथ आपको याद रखना है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय पूछा जाता है जिनेवा में है। डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय पूछा जाता है ये भी जिनेवा में है। और डब्ल्यू एच ओ से संबंधित आपको ध्यान रखना है 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है।
तो यहाँ पे प्रश्न पूछ रहा है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फ्रांस के पेरिस में है। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब है। नाटो का मुख्यालय पूछा जाता है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया है। तो नाटो का जो मुख्यालय है ये बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। सोच समझकर आंसर करना है। वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है? तो ये निर्भर करती है वायुमंडल के नमी पर। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आरएनए पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? आंसर करेंगे। तो देखिए बात करें आरएनए, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है और ये कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। सर्वप्रथम किस सुल्तान ने सिंचाई कर को लगाया था? चलिए आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सर्वप्रथम किस सुल्तान ने सिंचाई कर को लगाया था? तो ये लगाया था फिरोज तुगलक ने। जो ये बच्चे ऑप्शन ए को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। कूका आंदोलन किस राज्य से संबंधित है? चलिए तो देखिए कूका आंदोलन जो है ये पंजाब राज्य से संबंधित है। आप लोग कमेंट करेंगे मोपला विद्रोह ये कहाँ हुआ था, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। वायुमंडल की किस परत में उल्कापिंड नष्ट होते हैं? तो देखिए मैंने आपको वायुमंडल के बारे में बताया है। वायुमंडल में टोटल पांच परत होते हैं। सबसे पहली परत जो है क्षोभ मंडल है, उसके बाद समताप मंडल आता है। यहाँ पे पूछ रहा है कि वायुमंडल की किस परत में उल्का पिंड नष्ट होते हैं, तो ये मध्य मंडल है जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। और मध्य मंडल ही वायुमंडल की सबसे ठंडी परत होती है, ये भी पूछा जाता है। और ओजोन लेयर समताप मंडल में होता है। अकबर और महाराणा प्रताप के बीच प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब जो ये बच्चे ऑप्शन डी को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। हल्दी घाटी का युद्ध अकबर और महाराणा प्रताप के बीच लड़ा गया था पंद्रह सौ छिहत्तर में। पानीपत का प्रथम युद्ध पूछा जाता है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का दूसरा युद्ध और सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। स्वेज नहर किस नहर को सॉरी स्वेज नहर किसको जोड़ती है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए स्वेज नहर जो है ये भूमध्य सागर और लाल सागर को एक दूसरे से जोड़ती है। फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे अधिक आर्द्र स्थान है?
चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए कौन सा भारत का सबसे अधिक आर्द्र स्थान है? तो ये मौसिनराम है। डी ऑप्शन सही जवाब है। मौसिनराम कहाँ है? तो ये मेघालय में स्थित है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम क्या है? सोच समझकर आंसर करना है। चलिए आपको चित्र के माध्यम से समझाते हैं। तो देखिए ये जैसे इंडिया का मैप है और इधर का जो हिस्सा है इसको बोला जाता है मालाबार तट, और इधर जो पूर्वी इलाका है इसको बोला जाता है कोरोमंडल तट। और ये भी पूछा जाता है कि ये जो मालाबार तट है ये किस सागर में स्थित है? तो ये अरब सागर की ओर स्थित है, और इधर कोरोमंडल तट जो है ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो दोनों को ध्यान रखना है। तो प्रश्न क्या पूछ रहा है, पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम क्या है, यानी कि इधर वाले जो हिस्से है इसको क्या बोलेंगे? तो इसको बोला जाता है कोरोमंडल तटीय मैदान, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? चलिए आंसर करेंगे, निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो आप सभी जानते हैं ये बैरन द्वीप है और ये अंडमान निकोबार में स्थित है। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? चलिए तो देखिए बात करें भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है, तो हिमालय जो है ये नवीनतम है, और सबसे पुरानी पूछे तो अरावली श्रेणी है, दोनों को ध्यान रखना है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? चलिए आंसर करेंगे। देखिए भारत की सबसे बड़ी नहीं पूछ रहा है, प्रायद्वीपीय पूछ रहा है, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी पूछे तो गोदावरी नदी है, ध्यान रखना है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? यहाँ से आपको और एक प्रश्न याद रखना है कि भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह पूछे तो ये मुंबई बंदरगाह है, और भारत का सबसे गहरा बंदरगाह पूछे तो विशाखापत्तनम है, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? चलिए आंसर करेंगे। तो देखिए पनामा नहर जो है ये किन दो सागरों को जोड़ती है? प्रशांत महासागर एवं अटलांटिक महासागर को। आप लोग थोड़ा सा लाइव चैट में आंसर करेंगे कि एस आकार का महासागर किसको बोला जाता है। थोड़ा सा वेट करते हैं, आंसर करेंगे। एस आकार का महासागर कौन सा महासागर है?
तो देखिए इसका आंसर जो भी बच्चे अटलांटिक महासागर दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। अटलांटिक महासागर जो है ये एस आकार की है, ध्यान रखना है। कोयना बांध स्थित है। चलिए आंसर करेंगे, कोयना बांध कहाँ स्थित है? तो देखिए कोयना बांध जो है ये स्थित है महाराष्ट्र में। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। निम्न में से कौन सी एक वह मूल आधिकारिक है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ था? तो देखिए ये विकसित हुआ था भारत शासन अधिनियम 1935। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में हम लोगों ने 30 प्रश्न को ही रखा था। इसी के साथ तेरहवां प्रैक्टिस सेट यहीं पर समाप्त होता है।